हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Welcome to my channel Shweta Abhijeet Kumar. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये मैं बना रही थी कस्टर्ड, मैंने सोचा आपके साथ ज़रूर शेयर किया जाए। और ये यमी यमी कस्टर्ड बनाने के लिए मैंने लिया हाफ लीटर दूध, और दूध में से मैंने एक कटोरी दूध अलग कर लिया था और बाकी को मैंने गर्म करने चढ़ा दिया था। ये कस्टर्ड पाउडर मैंने लिया जो वेनिला फ्लेवर का है, आप कोई भी फ्लेवर ले सकते हैं, स्ट्रॉबेरी भी बहुत अच्छा होता है। मैंने ठंडे दूध में तीन दो से तीन स्पून मैंने वेनिला जो हमारा कस्टर्ड पाउडर है वो मैंने ऐड कर लिया। और इसको हम धीरे धीरे अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े, गांठें ना आए और ये स्मूथली इसमें मिल जाए। तो चलिए हम इसको अच्छे से मिलाते हैं। इसमें यूज़ होने वाले जितनी भी सामग्री है वो एंड में आपको मिल जाएगा, जो जो कुछ भी मैंने इसमें यूज़ किया है। और ये हम ऐड कर लेंगे गर्म दूध में। और इस दूध को कम से कम 10 से 12 मिनट हमको पकाना है। अभी देखिए ये दूध बहुत पतला है और जैसे जैसे ये पकता जाएगा थोड़ा थोड़ा थिक होता जाएगा। ये मैंने लिया है sugar sugar according to your taste, आपको कितना मीठा पसंद है। मैंने इसमें 10 से 12 ये चम्मच से शुगर ऐड किया है। फिर अभी हमको इसको चलाते रहना, अगर हम ना चलाएंगे तो नीचे से ये ये जलने का इसमें डर रहता है, तो इसको चलाते रहना है 10 से 12 मिनट तक। ये मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड किया है, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। मैंने इसमें काजू लिया है, बादाम लिया और पिस्ता लिया है, जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और जब आप इसको हाफ़ ऐड कर सकते हैं और हाफ़ डेकोरेशन के लिए भी रख सकते हैं, आप बाद में भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसी में डाल दिया। ये धीरे धीरे देखिए थिक होना शुरू हुआ है। ये मैंने फ्रूट्स लिया जो मेरे पास इस समय अवेलेबल था घर पे, दो बनाना, एक मैंगो, आधा अनार और पाँच से छः लीची लिया है। ये मैंने इसको कट कर दिया है। अब ये सारे, या तो आप बाउल में ये सारे फ्रूट्स रख के ऊपर से कस्टर्ड डाल सकते हैं या मिला सकते हैं। तो ये बन गया custard. Thank you so much for watching my channel.